Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Juniors. तो कैसे हो बच्चों, मजे में हो? अच्छी तरह से स्टडीज चल रही होगी। चलो सो आज हम स्टार्ट करने वाले एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि है प्रोटीन। ओके, सो इस चैप्टर में जो कि है हमारा 5th standard EVS 1 का nineteenth chapter constituent of foods. अब इस फूड के बारे में तो हमने हमारे पिछले लेक्चर्स में भी बहुत कुछ देखा हुआ है कि क्या होता है फूड, फूड में हमें क्या-क्या इंक्लूड करना चाहिए, हमें हमारी सेहत के लिए, हमें खाने के लिए जो हम डेली यूज़ में जो चीज़ें खाते हैं उसके अंदर हमें कौन-कौन सी चीज़ों को इंक्लूड करना चाहिए जिससे हमारा बॉडी एकदम तंदुरुस्त रह पाए और आप हट्टे-कट्टे एकदम रह पाओ। ओके, सो इस सबसे फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या देखा था कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें होती है, ये तीन चीज़ों के बारे में हमने हमारे लेक्चर नंबर 1 में, अ, स्टडी किया हुआ था। Then lecture 2 में भी उसी चीज़ को कंटिन्यू किया था एंड थर्ड लेक्चर में हमने फैट के बारे में स्टडी किया था। फैट क्या होता है, आपके बॉडी की जो चर्बी होती है उसे हम क्या बोलते हैं, फैट बोलते हैं, है कि नहीं। जो एक्स्ट्रा, अ, आपकी बॉडी में फैट इंक्लूड हो जाता है जिसकी वजह से आपका मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसे बहुत सारे लोग आप लोगों को देखने मिलते होंगे, हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी देखे थे, जस्ट लाइक, अ, तारक मेहता के हाथी भाई, है कि नहीं। सो शॉर्ट रिवीजन में आप सभी को समझ में आ गया होगा कि हमने हमारे अब तक के इस चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया है। ओके, अब उसी को कंटिन्यू रखते हुए आज हम कवर करने वाले हैं प्रोटीन। What is protein? अच्छा एक बात बताओ, आप लोगों ने कभी घर बनते हुए देखा है या फिर कभी बिल्डिंग बनते हुए देखा है? जब भी कोई घर या कोई बिल्डिंग बनती है तो उसके साथ साथ हम उसको देख, आ, जब वो बिल्डिंग को खड़ी करनी होती है तो हमें क्या देखना, क्या देखते हैं हम, उसका एक बेस होता है, है कि नहीं। हवा में तो लटकी हुई होती नहीं है, है कि नहीं। सो, सबसे पहले एक बेस होता है। अब बेस के, बेस तैयार होने के बाद जब आप पैदा होते हो, वो एक एग्जाम्पल ले लो कि आप वो आपका क्या है, बेसिक पीरियड है, जिस टाइम पे आप सिर्फ मम्मी का दूध पीते हो, उसके अलावा और कुछ भी कंज्यूम नहीं करते हो आप। ओके, सो वो आपका एक बेसिक पीरियड हो गया। जैसे एक बिल्डिंग बनने के लिए हमें एक बेस की ज़रूरत पड़ती है एंड then उसके बाद वो बेस रेडी हो जाने के बाद हमें उस बिल्डिंग को खड़ा करना है। सो, बिल्डिंग को खड़ा करने के लिए हमें किस किस की जरूरत, किस किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? सबसे पहले आपको ईंटें की ज़रूरत पड़ेगी, फिर पत्थर की ज़रूरत पड़ेगी, रेत, रेती, सीमेंट, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जिसकी ज़रूरत हमें पड़ती है क्या बनाने के लिए, एक बिल्डिंग या एक घर बनाने के लिए। सो, उसी तरह से हमारे बॉडी में भी एक प्रोटीन, जो प्रोटीन होता है उसका एक बहुत ही अहम हिस्सा है, अहम चीज़ है जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। हमारी बॉडी को स्टेबल रखने के लिए, खड़ा रखने के लिए उस चीज़ की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। सो, प्रोटीन में बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड होती है। ऐसे हम बहुत सारी चीज़ों को और बहुत सारे एग्जाम्पल्स को देखने वाले हैं।
So protein is a building block of our body. जैसे आ, कोई ईंट पत्थर किसी बिल्डिंग का एक आ, बिल्डिंग को बनाने के लिए एक अहम चीज़ होती है, उसी तरह से प्रोटीन क्या होता है, हमारे बॉडी को खड़ा रखने के लिए और स्ट्रॉन्ग रखने के लिए एक अहम हिस्सा होता है, जो कि क्या है, building block of our body. Okay, so protein is a building block of our body. हमारी बॉडी का क्या है, वो एक बिल्डिंग ब्लॉक है जो आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी के लिए। ओके, सो प्रोटीन में कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड हो जाती है? प्रोटीन में आता है सबसे पहले आपके डिफरेंट डिफरेंट दाल। आप लोगों ने घर में देखा होगा कि आप हमेशा रोज़ एक ही दाल नहीं खाते हो, आप बहुत सारी अलग अलग दाल खाते हो। उतने दाल के नाम भी मुझे याद नहीं है, बट कुछ जैसे कि ज्वार, बाजरा, ये सब भी चीज़ें उसी चीज़ में क्या होता है, इंक्लूड होता है। जैसे आप गेहूं का आटा खाते हो, सो वो उसमें भी क्या होता है, प्रोटीन होता है। उसके बाद आप राजमा खाते हो, चने खाते हो, ब्लैक चना होता है, उसके साथ साथ वो येलो वाला काबुली चना, इस टाइप की चीज़ें बोलते हैं हम। आम, बहुत सारी ऐसे अलग अलग बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं जिस जिसके अंदर क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रमाण में प्रोटीन होता है और वो हमें रोज़ कंज्यूम करना चाहिए। और सबसे ज़्यादा प्रोटीन हमें मिलता है हमारे दाल से, जो कि आपके घर में रोज़ बनता होगा, बट आपको खाने में इंटरेस्ट नहीं आता है क्योंकि वो हमें बहुत बोरिंग लगता है, बट उसके अंदर क्या होता है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रोटीन होता है एंड वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसी के साथ साथ मिल्क एंड मिल्क से बनने वाले बहुत सारी अलग अलग चीज़ें, मिल्क भी हमें रोज़ कंज्यूम करना चाहिए, उसके अंदर हल्दी डाल के कंज्यूम करना चाहिए, जिससे क्या होता है कि आ, हमारी बॉडी का जो हीलिंग प्रोसेस है ना, वो बहुत ईजीली हो पाता है। जैसे आप लोग में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके मम्मी पापा भी होंगे घर में, आप भी होंगे, ठीक है। सो आप एक टेन या ट्वेल्व ईयर्स के हो, अंडर फिफ्टीन के हो, ठीक है, अंडर फिफ्टीन के आप हो, एंड उसी के साथ साथ आपके घर में आपके कोई ग्रैंड माँ, ग्रैंड पापा, जैसे आपके दादा दादी, ओके, सो दादा दादी होंगे या मम्मी पापा होंगे, तो उनको कोई चोट लगती होगी या फिर आपको कोई चोट लगती होगी, तो क्या होता है कि उनका जो हीलिंग प्रोसेस है, what is healing process, recover होने का प्रोसेस, जल्दी ठीक होने का प्रोसेस, उसे क्या बोलते हैं हम, हीलिंग प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हीलिंग प्रोसेस बोलते हैं। ओके, सो जब भी आपका तबीयत खराब होगा तो आप जल्दी रिकवर हो जाएंगे एज कंपेयर टू उनके से, ठीक है। अगर उनका तबीयत खराब होगा तो वो ज़्यादा टाइम के लिए रहेगा और उन्हें अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम ज़्यादा टाइम के लिए होगी, क्योंकि उनका एक एज हो चुका है और उनके बॉडी में प्रोटीन का अमाउंट क्या हो चुका है, थोड़ा सा कम हो चुका है, ठीक है। अब वो तो बड़े हो गए, बट उसी के साथ साथ आप दो लड़कों का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। ओके, दो बच्चे हैं, अब एक है आपके घर में ऐसा इंसान जो कोई आपके दो भाई बहन, ओके सो दो भाई बहन का एग्जाम्पल ले लेते हैं। उसमें से आपकी सिस्टर है जो कि रोज़ दाल चावल और घर के बनी हुई जितनी भी चीज़ें होती है वो बहुत अच्छी तरह से खाती है, और उसी जगह पे आप हो कि आप उस चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से इग्नोर कर देते हो और उन चीज़ों को आप खाते नहीं हो, अपने डाइट में इंक्लूड नहीं करते हो, अपने दाल को या राइस को या फिर जो रोटियां होती है, चपाती होती है, उन चीज़ों को आप अपने डाइट में इंक्लूड नहीं करते हो और आप सिर्फ नूडल, मैगी इस तरह की चीज़ें खाते हो। तो जब भी आपकी सिस्टर बीमार पड़ेगी ना तो वो आपसे पहले रिकवर होगी और आप जब भी बीमार पड़ेंगे ना तो आप ज़्यादा टाइम के लिए बीमार होंगे, क्योंकि आपके बॉडी में क्या होगा, प्रोटीन की बहुत ज़्यादा कमी होगी। ओके, सो प्रोटीन क्या है, हमारे बॉडी का बिल्डिंग ब्लॉक है, वो हमें हमारी बॉडी को स्टेबल रहने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है और इसी के कारण हमें डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन के आइटम्स को इंक्लूड करना चाहिए अपने रोज़ के डाइट में। ओके, सो मिल्क हो गया, मिल्क से बनने वाली और बहुत सारी चीज़ें हैं। कौन कौन सी चीज़ें होती है? योगर्ट, मिल्क से ही बनता है ना दही। अब दही आप किसी और चीज़ से तो बना नहीं सकते हो, दूध से ही दही बनाते हो, है कि नहीं? सो, दही आप इंक्लूड कर सकते हो रोटियों के साथ, अलग अलग चीज़ों के साथ आप डाइट में अपने इंक्लूड कर सकते हो। उसी के साथ साथ मक्खन, मक्खन भी होता है दूध से ही बना हुआ एक आइटम। उसके बाद आ, और कौन सी चीज़ें होती है, पनीर होता है, है कि नहीं? पनीर होता है। फिर आ, दूध को फटने के बाद जो रखते हैं श्रीखंड जैसा होता है, वो भी होता है बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट। वो सारी चीज़ों के अंदर क्या होता है, बहुत लार्ज अमाउंट में प्रोटीन होता है एंड वो प्रोटीन हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। ओके, सो उसके बाद और भी बहुत सारे लोग होते हैं जो कि वेजिटेरियन नहीं होते हैं, नॉन वेजिटेरियन होते हैं एंड उसे वेजिटेरियन चीज़ें खाना ज़्यादा पसंद नहीं होता, नॉन वेजिटेरियन खाना ज़्यादा पसंद होता है। सो नॉन वेजिटेरियन आइटम्स कौन कौन सी अच्छी होती है? एग होता है। एग जब भी आप बीमार पड़ेंगे तो आपको डॉक्टर बोलेगा कि अपने डाइट में रोज़ दो एग को इंक्लूड करो। आप रोज़ दो एग खाओगे तो आप बहुत ज़्यादा अच्छे तंदुरुस्त रहोगे। ओके, सो एग बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोटीन देता है हमें। उसी के साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट जो मीट्स होते हैं, मीट्स हमें खाना नहीं चाहिए बट फिर भी आपके डाइट में प्रोटीन का एक अहम भूमिका निभाती है, ठीक है। सो, जो आप मीट खाते हो सो वो मीट भी बहुत ज़्यादा अच्छा प्रोटीन देता है आपको। उसी के साथ फ़िश, फ़िश भी बहुत अच्छा प्रोटीन का एक ज़रिया होता है जिसके अंदर बहुत अच्छा प्रोटीन प्राप्त होता है हमें। एंड बहुत सारी अलग अलग चीज़ें आप नॉर्मल जो अपनी डेली लाइफ में देखोगे, आपके मम्मी पापा जो घर में बनाते हैं आपके, उस सारी चीज़ों में बहुत लार्ज अमाउंट में प्रोटीन होता है। ज़मीन से नीचे, ज़मीन के नीचे जो निकल निकलने वाली जो चीज़ें होती है, जैसे गाजर होता है, है कि नहीं, बीट होता है। सो ये बीट रूट, गाजर, ये सारी रूट वाली चीज़ें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एंड उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा अमाउंट में आयरन एंड प्रोटीन बहुत अच्छी अमाउंट में पाया जाता है। ओके, सो ये सारी चीज़ें क्या होती है, हमें हमारी बॉडी में एक बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रोटीन को लाने का काम करती है। Okay, so our body required carbohydrate, हमारा बॉडी क्या करता है, रिक्वायर होता है, हमारे बॉडी की रिक्वायरमेंट्स होती है किन किन चीज़ों की, carbohydrate, fats and protein. So हमारी बॉडी की जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है उनमें कौन कौन सी चीज़ें आती है, कार्बोहाइड्रेट आती है। अब कार्बोहाइड्रेट को हमने फर्स्ट लेक्चर में कवर किया हुआ है। कार्बोहाइड्रेट के अंदर भी तीन चीज़ें आती है, कौन कौन सी चीज़ें आती है? फर्स्ट स्टार्च आता है, है कि नहीं, स्टार्च आता है, उसके उसके बाद आ, कौन सी चीज़ आती है, फाइबर आता है। सो ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट होता है। फाइबर, फाइबर किस लिए इंपॉर्टेंट होता है, हम जो भी खाते हैं उस चीज़ को अच्छी तरह से पचाने के लिए और सुबह सुबह मॉर्निंग में वॉशरूम जाने के लिए, है कि नहीं। सो इन चीज़ों के लिए हमारा फाइबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। फैट, फैट हमारी बॉडी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, but not over amount. Over amount में फैट बिल्कुल अच्छा नहीं होता है, हमें एक लिमिटेड अमाउंट में फैट वाली चीज़ें कंज्यूम करनी चाहिए। ओके, देन प्रोटीन, प्रोटीन जो कि अभी हमने कवर किया है। सो ये सारी चीज़ों के मिश्रण को क्या बोला जाता है, इन सारी चीज़ों के मिश्रण को क्या बोला जाता है, एक लार्ज अमाउंट में जो हमें हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर होता है, ऐसे चीज़ों को क्या बोला जाता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। इसे हम क्या कहते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। और ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में कौन कौन सी चीज़ें आती है, carbohydrate, fat and protein. Okay, so ये तीनों चीज़ें हमारी बॉडी को एक स्टेबल रखने के लिए और ताकतवर और अच्छा एनर्जी पाने के लिए ये तीनों चीज़ें हमारी डाइट में रोज़ाना इंक्लूड होनी चाहिए, एक सही अमाउंट में, एक लार्ज अमाउंट में, आ, जिससे ऐसा हो कि हमारी बॉडी की जो भी रिक्वायरमेंट है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो सके। ओके, सो ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। एंड जब भी आपको प्रोटीन का टॉपिक आए तो प्रोटीन के जितने भी एग्जाम्पल्स मैंने आप लोगों को यहाँ पे लिख के दिए हैं, सो वो उन एग्जाम्पल्स को आप साथ में लिख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे एंड कुछ डेफिनेशंस के साथ में। सो आई होप सो कि आप सभी को समझ में आया होगा कि हमने प्रोटीन के अंदर किन किन चीज़ों को इंक्लूड किया है एंड माइक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में कौन कौन सी चीज़ें होती है। So first lecture to fourth lecture ज़रूर से देखो ताकि आपका जो जितना भी बेसिक है इस चैप्टर का अच्छी तरह से कवर हो पाए। Okay, so I hope so कि आप सभी को समझ में आया होगा, और अगर समझ में आया तो क्या करना है, बस वीडियो को लाइक ज़रूर से करना है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करना है और अपने सारे फ्रेंड को शेयर भी ज़रूर से करना है। चलो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ के साथ। चलो बाय बाय।